2020 की गिरावट में एक निवेशक ने Groww ऐप के जरिए पराग पारेख के म्यूचुअल फंड में Groww ऐप से जो है Investment किया, लमसम Investment. अब लमसम Investment कब करता है निवेशक? जब मार्केट डाउन हो, एक साथ इकट्ठा पैसा लगा दिया और जब मौका मिलेगा हायर साइड पर मार्केट होगा तो अपना पैसा जो है वो निकाल लेंगे। लेकिन 2020 के बाद 2024 आते आते जब उन्होंने अपना पैसा निकालना चाहा तो उनको पता लगा कि ये रिडीम नहीं कर पा रहे हैं। उन्होंने Groww ऐप से कस्टमर से भी बात की तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा नेक्स्ट लेवल का फ्रॉड एक Groww ऐप के जरिए सामने आया है। तो Hello Everyone, राम राम, नमस्कार, मैं हिमाचल सिंह आप सभी का आज की वीडियो में स्वागत करता हूं। यहां पर आज की वीडियो में आपको दो पॉइंट्स पर बात मैं करना चाहूंगा। एक तो जो Groww ऐप का नया फ्रॉड है इस पर बात करेंगे, ये कैसे हो रहा है, कैसे आप इससे बच सकते हो। हालांकि मैं आपको पहले इस पर डिटेल में समझा चुका हूं कि आपको म्यूचुअल फंड में निवेश कैसे करना चाहिए, कैसे उसकी सेफ्टी बढ़ानी चाहिए। फिर भी जिस इस स्कैम को जो ताज़ा निकल कर आया है, इसके आगे हमें क्या करना चाहिए, कैसे हमें सचेत रहना है जिससे कि हमारा जो लगाया हुआ पैसा है उस पर जो रिटर्न हम मानकर चलते हैं वो हमें मिले और हमारा पैसा कहीं भी इधर उधर ना जाए। ठीक है, दूसरा जो मुद्दा है जो कल से हाईलाइटेड है, Quant Mutual Fund के अंदर Front Running का केस, तो उस पर भी बात करेंगे डिटेल में कि अभी तक कौन कौन सी एएमसीज के साथ ये Front Running जैसा केस हो चुका है, कि क्या केवल क्वांट के साथ हुआ है या बाकी के साथ भी हुआ है। आपको देखकर पता लगेगा, जानकर पता लगेगा कि बड़ी बड़ी एएमसीज Front Running के केस में जो इन्वॉल्व रह चुकी हैं। ठीक है, तो अभी शुरू करते हैं बात, पहले Groww ऐप में जो फ्रॉड है उसको निपटा लेते हैं। तो निवेशक ने 2020 में Investment किया, 2024 में जब रिडीम करना चाहा तो Groww ऐप के जरिए वो रिडीम नहीं कर पाए। उनको जब उन्होंने 2020 में निवेश किया तो एक फोलियो नंबर दे दिया गया, जैसे कि हम लोग Investment करते हैं तो म्यूचुअल फंड में आपको एक फोलियो नंबर जो है दे दिया जाता है। मैं पर्सनली किसी भी ऐप के जरिए जो डीमैट अकाउंट ब्रोकर्स के ऐप हैं वहां से म्यूचुअल फंड में निवेश नहीं करता हूं, तो उसका एग्जैक्ट प्रोसेस मुझे नहीं पता है कि कैसे उसको ट्रैक करते हैं। आप लोग जो करते हैं आपको बेटर पता होगा, क्योंकि मैं डायरेक्ट एएमसी के साथ ही ऑनलाइन पोर्टल से निवेश करता हूं। और वहां पर आप जब भी आपकी एसआईपी जो है मतलब कटती है, उसके बाद उसके पहले इंटीमेशन आता है, बाद में जब कटी तब उसका इंटीमेशन आता है, फिर जब आपको यूनिट्स अलॉट हो गई तब इंटीमेशन आता है और आपको स्टेटमेंट हर महीने प्राप्त होता है, प्लस एक कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट आपको प्राप्त होता है। अब in case of demat account आपको जो कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट प्राप्त हो रहा है या नहीं हो रहा, केवल कई लोग ऐसे होते हैं अपने जो एप्लीकेशन है, जैसे Groww हो गया, यहाँ पर Groww की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, और Groww के मामले में, इस मामले में मैं आपसे बोलूंगा कि इसमें बढ़ चढ़कर आप आगे आइए और कोशिश कीजिए कि अपना जो है म्यूचुअल फंड शिफ्ट करके डायरेक्ट एएमसी के साथ ले जाइए, क्योंकि ये छोटा मोटा फ्रॉड नहीं है। और इसके बाद जो Groww ऐप की तरफ से, जो कंपनी की तरफ से रिस्पॉन्स देखने को मिला है, बहुत ही ज़्यादा वाहियात है, बहुत ज़्यादा मतलब अनसेटिस्फाइड है। वहां पर कस्टमर का कोई देखभाल वो कर ही नहीं रहा है, इन्वेस्टर का उनको चिंता है ही नहीं। तो जब वो रिडीम नहीं कर पा रहे थे तो उन्होंने पराग पारेख एएमसी को कांटेक्ट किया। वहां पर उन्होंने ऐसे ऐसे अपना फोलियो नंबर बताकर डिटेल शेयर की कि हम इस जो म्यूचुअल फंड में पैसा लगाया हुआ था उसको रिडीम करना चाहते हैं। तो पराग पारेख एएमसी की तरफ से जो रिस्पॉन्स मिला वो बिल्कुल एक घंटी बजाने वाला था। पराग पारेख एएमसी की तरफ से बताया गया इस तरह का कोई भी Investment हमारे पास नहीं किया गया, इस नाम से, इस पैन कार्ड के थ्रू कोई भी पैसा हमारे पास नहीं आया है। Groww ऐप से कोई भी फोलियो इस तरह का जनरेट हमारे साथ नहीं हुआ है। मतलब Groww ऐप में पैसा गया लेकिन पराग पारेख एएमसी में वो पैसा नहीं पहुंचा, उस निवेशक का पैसा पराग पारेख एएमसी तक नहीं पहुंचा है। कई बार आप ये पूछते हो लोग कि हमने सेम डे जो यूनिट्स हैं, एनएवी है, उसका अलॉटमेंट लेने के लिए बिफोर टाइमलाइन ढाई बजे से पहले सुबह 10, 11, 12 बजे जो है Mutual Fund खरीद लिया, लेकिन हमें सेम डे की एनएवी नहीं मिली। और ये तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि कैसे Groww जैसे ऐप जो है वो आपको एनएवी मैनिपुलेट करके अपना फायदा बढ़ा रहे हैं। एक छोटा सा स्कैम या फ्रॉड या फिर एक मैनिपुलेशन इसको बोल सकते हैं जो कर रहे हैं, जिससे फायदा किसका हो रहा है, इस तरह के ब्रोकर्स का हो रहा है। अब यहां पर कुछ लोग कमेंट करने ये भी आ सकते हैं कि उससे फर्क क्या पड़ सकता है। पहले भी लोगों ने किया था, जिनको समझ में आता है उनके लिए बहुत फर्क पड़ता है, जिनको समझ में नहीं आता है, जो इस तरह के डीमैट अकाउंट ब्रोकर्स का, जो फ्रॉड का, जो स्कैम का साथ देते हैं, वो अब इस वीडियो के नीचे या इस तरह के कंटेंट के नीचे आकर कुछ भी वो कमेंट कर सकते हैं। अब जब पराग पारेख एएमसी ने मना कर दिया कि इस तरह का कोई भी Investment इस नाम से हमारे पास नहीं आया है, तब दोबारा से वो Groww के पास गए तो Groww ने आगे से डिस्प्यूट किया। Groww के कस्टमर केयर का उन्होंने एक जो मेल बनाकर किया था, जो मेल बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है, जो भी मेल में डिटेल है वो सामने आप पढ़ सकते हो, ठीक है, इसको स्क्रॉल करके पहुंच करके देख सकते हो। इस मेल से इन्होंने निर्मला सीतारमण जी को मेल किया है, बहुत सारे जो हायर अथॉरिटीज के लोग इन्वॉल्व हैं, सेबी को इन्वॉल्व किया है, और करेगा भी ऐसे ही बंदा। जो निवेशक है वो अपने पैसे प्राप्त करने के लिए हर पॉइंट तक जाएगा, मेहनत का पैसा लगाया है, एक भी रुपया इधर से उधर नहीं होना चाहिए। यहाँ पर ग्रोथ की रिटर्न की बात तो दूर गई, उनका खुद का अपना पैसा ही उसका पता नहीं कि गया कहाँ। आगे फर्दर इसमें बढ़ते हुए जब उन्होंने Groww से कई बार कनेक्ट किया तो कस्टमर केयर का जो बिहेवियर था बहुत ही ज्यादा रूड था, बिल्कुल भी सेटिस्फाइंग नहीं था। उसके बाद इनसे कई बार डिटेल पूछी गई, सारी डिटेल उन्होंने जो है Groww के साथ शेयर कर दी। फिर इनसे जो है कैम्प्स का यानी कि एक डिटेल्ड स्टेटमेंट या डॉक्यूमेंटेशन पूछा गया। इसी बीच में जो मेल में लिखा है, उन्होंने लिखा कि डिटेल को रिफ्रेश करके कैंप से हमारे जो फोलियो था उस सारी डिटेल को हटा दिया गया। बिल्कुल भी कोई भी किसी प्रकार की डिटेल जो Mutual Fund Investment की थी, जो वो पोर्टफोलियो ट्रैक कर पा रहे थे, देख पा रहे थे, अब कुछ भी नहीं देख पा रहे हैं। इसके बाद Groww ने बोला कि एक टेक्निकल एरर था जो कि शायद अब बहुत जल्दी सही कर लिया जाएगा, लेकिन साथ ही साथ इन्वेस्टर को एक धमकी भी दी कि आप यदि अपना जो सोशल मीडिया पर डाला गया कंटेंट है, जो इसके रिगार्डिंग जो आपने डाला है, जो मेल मैं आपको दिखा चुका हूं, जो सब कुछ उसमें मेंशन्ड है कि इसको आप हटा लीजिए, तब हम आपके पैसे दे देंगे। क्यों भाई, आपको क्या दिक्कत है? यदि टेक्निकल एरर हो भी गया है, कोई समस्या हो भी गई है, तब आपको उसको एक्सेप्ट करके, आपको वो समस्या दूर करके आपको निवेशक के पैसे लौटाने चाहिए। और पैसे लौटाने में ये इतना बड़ा फ्रॉड है, कैसे आप डिसाइड करोगे कौन से दिन निवेश किया गया था, तब क्या उसकी जो एनएवी थी। चलो वो भी ठीक है, सारे रिकॉर्ड्स जो जब बैंक से पैसा कटा और जो वहां से मेल यदि आता होगा, जैसे भी Groww ऐप से आया हो उनके पास की जो यूनिट का अलॉटमेंट हुआ उनके पास डिटेल्ड होगी, ठीक है। और आज की डेट में जो एनएवी है, कितनी यूनिट्स थी लमसम के केस में एक बार यूनिट्स आपको अलॉट होती हैं, तो ये उनके पास होपफुली होगा, ठीक है, जो निवेशक हैं उसी के अकॉर्डिंग करंट एनएवी पर आपको पैसा दे देना चाहिए। इस केस में आपको Groww जैसे ऐप को चुपचाप पैसा देना चाहिए। इतना आर्ग्यूमेंट करने की जरूरत ही कहां से आ गई? आप लाखों अरबों करोड़ों रुपया कमा रहे हो, इतनी बड़ी कंपनी चला रहे हो, जिसके सामने मेरे जैसा इन्फ्लुएंसर कुछ भी नहीं है, क्योंकि हम जैसे लोग बोलेंगे ना तो बहुत लोगों को मिर्चें लगती हैं, ठीक है। तो ये Groww जैसे ऐप जो है इतना बड़ा फ्रॉड स्कैम कर रहे हैं आपके साथ। मैं आपसे अब भी यही बोलूंगा, यदि आपको Mutual Fund में Investment करना है, इस तरह के ऐप्स के भरोसे मत रहिए। ये एक बंदे के साथ हुआ ऐसा नहीं है, हो सकता है बाकी कुछ और लोगों के साथ भी हुआ हो, उनको पता ही नहीं कि हमारे साथ इस तरह का फ्रॉड भी हो सकता है। अब लोग इस न्यूज को जानेंगे तब अपना Investment का पोर्टफोलियो खंगालेंगे, हो सकता है वो भी ट्राई करें। अब भी कुछ लोगों के साथ क्या होगा, हो सकता है उनको पोर्टफोलियो जैसे इनको दिख रहा था Groww ऐप के अंदर तो दिखेगा, लेकिन जब तक आप रिडीम रिडम्पशन की रिक्वेस्ट नहीं डालोगे आपको पता कैसे लगेगा कि आपका Investment है या नहीं है। तब इस केस में आपको क्या करना है, आपको कैसे बचना है। पहली बात, उस पोर्टफोलियो को अपने डॉक्यूमेंटेशन के साथ जिस भी कंपनी के जिस भी एमसी की स्कीम में निवेश किया गया है वहां से आप क्रॉस वेरीफाई कर लीजिए कि आपका ये फोलियो है, ये Mutual Fund स्कीम है, तब से चल रही है, अभी तक का स्टेटमेंट हमें दीजिए। यदि आपके पास नहीं आ रहा है तो स्टेटमेंट मांगिए। रजिस्ट्रार की साइट पर जाकर अपना पैन कार्ड वगैरह से लॉगिन कीजिए, अपना कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट डाउनलोड कीजिए, हार्ड कॉपी निकालिए, उसको अपने पास रखिए, ठीक है। इसको वेरीफाई करना केवल और केवल निवेशक का काम है, नहीं तो ऐसे लोग हमारी जो है थोड़े से सतर्कता नहीं बरतते हैं ना, थोड़ी सी लापरवाही का फायदा ये लोग उठाते रहेंगे, जो कि एक बिल्कुल बहुत गलत है। इस केस में इतना ज्यादा बेकार रिस्पॉन्स Groww ऐप की तरफ से आया है कि इन पर पेनल्टी उल्टा लगनी चाहिए, या तो निवेशक को ज्यादा पैसा दें या फिर बहुत बड़ी पेनल्टी इन पर लगनी चाहिए। आप ऐसा इतनी बड़ी कंपनी होकर इतना ज्यादा पैसा लोगों का आप लगवा रहे हो, यानी कि एक प्रोसीजर आप थर्ड पार्टी हो ना बीच में इन्वॉल्व, और पैसा कैसे कमा रहे हैं, मैंने आपको पहले भी समझाया है, कहीं भी कोई चीज फ्री में नहीं मिलती है, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आता है। लोग यहां पर आर्गूमेंट करने लगते हैं, अरे नहीं Mutual Fund में फ्री Investment वो इसलिए प्रोवाइड कर रहे हैं जिससे कि वो ट्रेडिंग या फिर जो डायरेक्ट स्टॉक्स में Investment होता है वहां से पैसे कमा रहे हैं। क्या Mutual Fund में जो वो पैसा लगवाते हैं उस प्रोसेस में सिस्टम कुछ इन्वॉल्व होता है नहीं होता है, कुछ कॉस्ट बियर करते होंगे नहीं करते होंगे, वो कहां से लेना भाई? क्या इतने दानदाता हैं वो, मतलब इतना अपने पास से वो सारा पेन लेकर और कस्टमर्स के लिए इतना बढ़िया प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं। तो देखा कैसे धीरे धीरे इन लोगों की पोल खुल रही है। और इन लोगों की पोल मैंने पहले भी एक वीडियो में खोल चुका हूं, जहां पर कि एसआईपी का मतलब एनएवी का मैनिपुलेशन Groww जैसे ऐप कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको बहुत सतर्क रहने की जरूरत है एज एन इन्वेस्टर। जाइए तुरंत ये काम कीजिए जो मैंने आपको वेरिफिकेशन का काम बताया है। जो भी आपकी इस तरह के, ये Groww ही नहीं, किसी भी प्लेटफॉर्म से, किसी भी ब्रोकर से आपकी यदि एसआईपी या फिर lump sum investment mutual fund में किया था आपने, इवन स्टॉक्स में भी किया है, उसको क्रॉस चेक करके वेरीफाई कीजिए, अपने जो रजिस्ट्रार है जो भी है उनसे इसको मैच कीजिए। यदि डेटा ठीक है तो ठीक है, नहीं तो आप इसको तुरंत जो है एक्शन लीजिए, आपको अपने पैसे की सेफ्टी के लिए करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो बात हो गई यहां तक की कि Groww का केस ये था, इससे आपको कैसे बचकर रहना वो भी मैंने आपको बता दिया। आगे से जो निवेश करें कोशिश करें कि डायरेक्ट आप एएमसी के पोर्टल पर जाकर ही करें। अब बात करते हैं क्वांट में जो अभी हाल फिलहाल में आपको Front Running का केस सुनने में आया है। अब इसके पीछे की इंटरेस्टिंग स्टोरी भी हो सकती है एक, इस पर मैं पहले एक वीडियो रिकॉर्ड कर चुका हूं कि क्वांट का जो मैनेजमेंट है वो कैसे अलग है बाकी की एएमसी से, लेकिन आज वो वीडियो मैं इसलिए शेयर नहीं कर पाया हूं क्योंकि बीच में ये मुद्दा गर्म है और इस बीच में यदि उस वीडियो को आपको देखने को मिलता तो हो सकता है बहुत से लोग बोलते कि आप तो क्वांट के फेवर में हो, या फिर ये डेटा इस ये वीडियो इस समय जो है समय के अनुसार उचित नहीं है, ठीक है। तो मैं आज इस वीडियो में यही इसलिए शेयर कर रहा हूं कि क्वांट का जो Front Running Case है क्या ये पहली बार हुआ है, पहले वो देख लेते हैं, फिर आपको ये भी बताऊंगा कि इसके आपको दुष्प्रभाव क्या देखने को मिल सकते हैं, एज एन इन्वेस्टर आपको कैसे सावधान रहने की जरूरत है। तो इससे पहले हम देख लेते हैं किन किन एएमसीज के साथ ये Front Running का केस जो है हो चुका है। यदि बात करें रिलायंस Mutual Fund, जो कि अभी निप्पॉन इंडिया Mutual Fund के नाम से जाना जाता है, यहां पर सेबी ने तीन इंडिविजुअल्स को for six months front running case ban कर दिया था मई 2021 के अंदर। इसके बाद IIFL AMC suspended services from employee court by SEBI in front running case October 2020 के अंदर। इसके बाद देखिए एचडीएफसी जो कि बड़ी एएमसी है ये भी, ठीक है, एएमसी Front Running Case में SEBI settles case with two entities सितंबर 2019। इसके बाद देखिए fund manager of Dutch mutual fund, Dutch mutual fund payments of paid nearly 5 crore rupees की पेनल्टी इनको लगाई गई थी, settle to SEBI case of aligned front running case in mutual fund state दिसंबर 2021, ये हो गया। इसके बाद देखिए टाटा एएमसी के साथ विद डीलर्स not employees नहीं थे वहां पर इंक्लूड, टाटा एएमसी की यदि बात करें, being guilty SEBI unearths front running rackets by dealers at Reliance Securities अगस्त 2020। और अभी लेटेस्ट की यदि बात करें मई 2022 के अंदर Axis Mutual Fund में Front Running का केस सुनने में देखने में अभी बिल्कुल बहुत ताजी बात है। मई 2022 के Axis Mutual Fund के साथ ही केस देखने को मिला था Front Running का। तो Front Running बेसिकली होता क्या है कुछ लोगों को नहीं पता होगा, सिंपल भाषा में उनको समझाने की कोशिश करता हूं। मान लीजिए कोई बच्चा एग्जाम में बैठता है, उसमें 50 क्वेश्चन आने वाले हैं और उसको पता है कि मुझे 10-12 क्वेश्चन ऐसे आएंगे, 15-20 क्वेश्चन ऐसे आएंगे, उनके आंसर मैं नहीं दे पाऊंगा। तो उसको पहले से यदि उन 10-12 क्वेश्चंस के आंसर पता हो जाएं केवल उसको, एक या दो चार स्टूडेंट्स को, तो वो आसानी से बाकी क्वेश्चन की तैयारी करके और पूरा पेपर सोल्व करके सबसे ज्यादा नंबर ले आएगा। यही होता है Front Running के केस में। मान लीजिए आपकी कंपनी की इंटरनल इंफॉर्मेशन एक फंड मैनेजर या एएमसी के ऑनर के पास पहुंच जाए कि फलानी कंपनी में ऐसे ऐसे ये गतिविधि होने वाली है, कुछ मतलब ऐसी गतिविधि होने वाली है जिससे कि शेयर प्राइस में अपर मूवमेंट आएगा या फिर लोअर सर्किट लग जाएगा। यदि लोअर सर्किट लगने वाला होगा तो अपनी प्रॉफिट बुकिंग करके उस समय से पहले हम बाहर निकल जाएंगे, हमें फायदा हो जाएगा, बाकी शेयर कहीं भी जाने दो, ठीक है। यदि अपर सर्किट लगने वाला है कुछ न्यूज के कारण, तब मैं उसको खरीद लूंगा, यानी कि वो एएमसी या फंड मैनेजर उसको खरीद लेंगे तब उसके बाद जो उसमें प्राइस मूवमेंट आने वाला है वो हमें फायदा ज्यादा मिलेगा, बाकी की एएमसीज को या बाकी के किसी भी व्यक्ति को नहीं मिलेगा। तो ये होता है समय से पहले प्रिडिक्शन करके जान के कुछ इंफॉर्मेशन के द्वारा उसी के हिसाब से शेयर्स की खरीद फरोख्त, खरीदना या बेचना, इसको बोलते हैं Front Running. तो यही जो है एलिगेशन, यानी कि जांच चल रही है, अभी लगे नहीं है, साबित नहीं हुए हैं, सस्पेक्टेड है यहां पर कि Quant Mutual Fund में Front Running जो है चल रही है शायद। अब इस केस में जो मैंने आपको पहले नंबरों पर एएमसीज बता चुका हूं कि इनके साथ भी ऐसा हो चुका है, जिसमें बड़ी बड़ी एएमसीज के नाम आपने देखे अभी। तो Front Running का केस ऐसा नहीं है कि पहली बार क्वांट के साथ हुआ है। यहां पर एक और चीज निकल कर आती है, आपने देखा होगा पिछले पांच छह साल का यदि डेटा देखते हो, even small cap, mid cap, flexi cap, ELSS या मल्टी कैप, तो इस तरह के जो कैटेगरी के फंड हैं, Quant Mutual Fund टॉप में रहा है, टॉप में सबसे ज्यादा रिटर्न निकाल कर दे रहा है। क्यों दे रहा है? एक तो एक्सपेंस रेशियो भी लोअर साइड पर चार्ज कर रहा है, ठीक है। दूसरा, हो सकता है कुछ ना कुछ ऐसा हो, या तो Quant Mutual Fund एएमसी जो है बिल्कुल Front Running का केस उसके अंदर चल रहा है, लेकिन इतने बड़े लेवल पर चल रहा है, लगातार चल रहा है, सारे स्कीम्स के अंदर चल रहा है, ये एक बहुत बड़ी सोच सोचने समझने वाली बात है। यदि ऐसा है तो बहुत गलत है। जहां पर मार्केट 30, 40, 50% के रिटर्न दे चुका है पिछले एक दो साल की यदि बात करें, तो ये Quant Mutual Fund यदि 20, 25, 22% के रिटर्न दे रहा है, तो उसी कैटेगरी के दूसरी एएमसीज की जो स्कीम है वो क्यों 15, 16, 17% के रिटर्न दे रही है? ये भी एक क्वेश्चन निकल कर आता है कि रिटर्न में इतना बड़ा डिफरेंस क्यों, इतना बड़ा गैप ऑफ रिटर्न क्यों है? क्या क्वांट के अंदर कुछ अलग से लोग हैं? हालांकि ये कमाई तो शेयर से हो रही है ना, Quant Mutual Fund कहीं और से कमाई नहीं करके दे रहा ना, स्टॉक खरीदते हैं, जो उनमें मूवमेंट आता है उसी के ऊपर आपको रिटर्न मिलता है। अब बात आते हैं, मैंने बता दिया, इतना ही समझने की जरूरत थी इसमें, कुछ और समझने की जरूरत नहीं है। जो न्यूज चलती रहेंगी उस पर आप ध्यान दीजिए, लेकिन उसके अकॉर्डिंग आपको एक्शन नहीं लेना है, ठीक है। यहां पर क्वांट में आपको पैनिक सेलिंग उनके द्वारा देखने को मिल सकती है जिन निवेशकों को ये Front Running के बारे में पता नहीं होता, जिनको लगता है कि ये बहुत बड़ा हो सकता है, इसको एक दूसरी एमसीज ने प्रेशर डाल के सेबी के द्वारा कराया हो, ऐसा भी हो सकता है। यदि कोई व्यक्ति आपका पड़ोसी आपसे आगे निकल जाए, आप या तो अपने आप को आगे बढ़ाकर आगे निकलोगे या फिर उसकी टांग पकड़कर खींच लो तब आगे निकल सकते हो। तो ये हो सकता है Quant Mutual Fund के साथ भी ऐसा ही किया जा रहा हो। तो जो भी है वो सामने निकल कर आ जाएगा, लेकिन आपको अपने Investment के साथ, जो मैं भी करूंगा, अभी कुछ भी करने की जरूरत नहीं है आपकी, चाहे वो एसआईपी है चाहे लमसम है। यदि लमसम है तो आपको लगता है आप बहुत ज्यादा डर गए हो, तब आप पर डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है। यदि आप पर उसको अच्छे रिटर्न मिल रहे हैं तो उसको निकालना है, क्या करना है, डिपेंड्स ऑन यू। लेकिन अपनी एसआईपी को नो डाउट कंटिन्यू रखना चाहिए। एज एन इन्वेस्टर एएमसी के साथ जो भी फ्रॉड यदि होता है, Front Running निकलता है, तो उसमें कुछ पेनल्टी लग सकती है, कुछ कैपिंग लग सकती है, कुछ टाइम के लिए Investment रोका जा सकता है, इस तरह के एक्शंस लिए जा सकते हैं या कुछ और भी हो सकता है। लेकिन इन्वेस्टर के साथ कोई भी नुकसान मुझे कोई इस तरह की देखने को सुनने में अभी नहीं लगता है कि कुछ नुकसान आपका होगा। तो क्वांट का और Groww का ये हमने समझ लिया है। यदि जानकारी आपको सही लगी है तो बाकी मित्रों के साथ भी शेयर कीजिए। बाकी मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।